में महिला की पिटाई का शर्मनाक मामला सामने आया है। आपको बता दें कि अपनी बेटी के साथ हो रही छेड़छाड़ का विरोध करने पहुंची महिला पर दबंगों ने हमला कर दिया। साथ ही महिला को अर्धनग्न अवस्था में छोड़ दिया। घटना का वीडियो वायरल होने पर पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है।
अब एक ही गांव के लोग थे। इसमें एक महिला का जो वीडियो है, मारपीट जो वीडियो वायरल हुआ था, इनकी जो तहरीर दिया, उस तहरीर पर मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है 3 तारीख में, और उसमें 2 लोग गिरफ्तार किए गए हैं और इनका इलाज चल रहा है।
अमेठी में डीएम ने छुट्टा छोड़ने वाले जानवरों के पशुपालकों के खिलाफ सख्त निर्देश जारी किए हैं, जिसमें उन्होंने सभी थाना प्रभारियों को यह निर्देश दिया कि ऐसे पशुपालकों को चिन्हित करें जो अपने पशुओं को आवारा छोड़ देते हैं। साथ ही उन्हें बताया कि अगर वो अपने पशुओं को बांध कर नहीं रखेंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
मैडम, किस तरह का अभियान है चलाया जा रहा है?
अमेठी में आज एक अभियान चलाया गया है। पुलिस प्रशासन और पशु विभाग और वन विभाग की टीम, संयुक्त टीम के द्वारा अभियान चलाया और जो सड़कों पर आवारा जानवर बैठे हुए हैं, जो गोवंश बैठे हुए हैं, इनको जो है लगभग 50 जानवरों को पकड़कर गौशाला में भेजा गया है।
अमृतसर के मोहकमपुरा में बने एक कपड़े के गोदाम में आग लग गई, जिसके बाद अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया। आग लगने से गोदाम में रखा लाखों का माल जलकर राख हो गया। वहीं मौके पर पहुंची दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया।
ये शॉर्ट सर्किट हुआ जी।
तो कैसे पता लगा कुछ भी कैसे हुआ?
मेरे को तो मेरे ड्राइवर का फोन आया कि साथ में आग लगी है, तो मैंने उसी टाइम फायर ब्रिगेड को फोन किया।
ठीक है।
समाज कल्याण राज्य मंत्री गुलाब देवी 2 दिन के दौरे पर बहराइच पहुंचे। इस दौरान उन्होंने निर्माणाधीन विद्यालयों का निरीक्षण किया, जहां खामियां मिलने पर अधिकारियों को फटकार लगाई और कहा कि काम कर रहे ठेकेदारों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि हमारी सरकार और मुखिया योगी आदित्यनाथ की मंशा है कि सभी बच्चों को बेहतर शिक्षा मिले।
आज जिस प्रकार की स्थिति देखी है उसके हिसाब से तो उनको जेल जाना चाहिए और मेरा पूरा प्रयास होगा कि कठोर से कठोर कार्रवाई उनके खिलाफ की जाए।
हापुड़ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दिए गए आदेशों पर गोवंश और आवारा पशुओं के संरक्षण को लेकर अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें नगरपालिका की टीम आवारा गोवंश और पशुओं को पकड़कर गौ संरक्षण केंद्र पहुंचा रही है। आपको बता दें कि अब तक 19 आवारा पशुओं और गायों को संरक्षण केंद्र भेजा जा चुका है।
बहुत ही ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ रही है, लेकिन जो सरकार के आदेश है तो उसका पालन करना है, निश्चित रूप से करना है।
तो अभी तक कितने पशु आपने पकड़ लिए हैं?
अभी तक हमने 9, 14, 14, 15 के करीब हमने गौशाला तक पहुंचा दिया है।
मेरे द्वारा हमारा पशुओं को पकड़वाने के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है। 3 तारीख से मैं चला रहा हूँ। आज तक लगभग 19 पशु हमारे पकड़े गए हैं जो गौशाला में डाला गया है।
लखीमपुर खीरी में बदमाशों का आतंक देखने को मिला है। दरअसल कुछ बदमाशों ने दो परिवारों को बंधक बना लिया। उसके बाद बदमाश 1 लाख रुपए और कीमती जेवरात लूटकर फरार हो गए। घटना के बाद पहुंची पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है।
सर हम तो सो रहे थे और हमारा भाई छोटा वाला जो है दूसरे कमरे में सो रहा था, उसमें दरवाज़ा नहीं लगा था। पहले उसको पकड़ा, बाहर ले गए, गाली उली देते रहे। फिर पिताजी को पकड़ा, दोनों लोगों को बांध दिया। फिर हमें यहाँ पर्दा हमारे कमरे में आधा है, उस पर चढ़ के आए, दोनों पिस्टल लगा दिया। हम और हमारी बीवी थी, दोनों लोग।
मऊ में राष्ट्रीय ललित कला प्रशिक्षण विकास परिषद संस्थान की तरफ से नारी प्रतिभा सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें सांस्कृतिक कार्यक्रम के माध्यम से महिलाओं और छात्राओं को सम्मानित किया गया।
नारी सम्मान समारोह है। भारत सरकार की महत्वाकांक्षी योजना जो आजकल चल रही है नारी सशक्तिकरण, उसी के तहत हम लोगों ने रखा है। लेकिन ये बच्चियों ने इंतजाम किया, सरकार की तरफ से नहीं है।
उत्तर प्रदेश के मऊ जनपद में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल पुलिस ने नोट बदलने और पैसा दोगुना करने वाले 4 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस को उनके पास से 15,18,000 के नकली नोट भी बरामद हुए हैं।
चेकिंग अभियान चल रहा था रात को भी, तो रेलवे स्टेशन के पास एक सूचना मिली थी कि कुछ लोग जो हैं एक सफारी गाड़ी से कुछ संदिग्ध हैं।
नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, सब इतना है सारा, बाद में ले लेंगे।
उस समय हमारे एसओजी स्वाट टीम और थाना कोतवाली की टीम ने जो है रेलवे स्टेशन पर इनको चेक किया, तो उसमें से 4 व्यक्ति मिले।
चलो बाद में।
सहारनपुर में अनियंत्रित बस ने 2 लोगों को कुचल दिया, जिसमें एक की मौत हो गई, वहीं दूसरा गंभीर रूप से घायल हो गया। पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है।
बड़ा भाई है।
जी, क्या हुई थी ये घटना?
ये सम्मेलन में जा रहे थे तो गाड़ी के पास खड़े थे, एक पीछे से गाड़ी, शायद वो शराब पी रहा था क्या था, उसने रोनते हुए इनको जो है दो को कुचल दिया।